माँ देखो ना, गर्मी की वजह से मेरी गर्दन पे घमौरियाँ हो गई हैं। आप जल्दी से कुछ करें, मुझे जलन हो रही है। मेरी बच्ची, मैं क्या करूं? मेरे पास तो फूटी कौड़ी तक नहीं जिससे मैं तेरे लिए कुछ ला पाऊं। ranochidiya अपनी छोटी सी बेटी के साथ एक टूटी फूटी झोपड़ी में रहती थी। कोई काम धंधा ना मिलने के कारण वो बेहद गरीब हो चुकी थी। चल गुड़िया बेटी, हम नदी के पास छाया में बैठेंगे, वहाँ की ठंडी ठंडी हवा से आपके घमौरियों में जलन नहीं होगी। फिर वो दोनों माँ बेटी चिलचिलाती धूप में नदी के पास चली जाती हैं। वहाँ तेज हवा चल रही थी, मगर वो किसी गर्म भाप से कम नहीं थी। माँ, ये हवा कितनी गर्म है, मैं यहाँ नहीं बैठूंगी, इससे तो जलन और भी बढ़ रही है। गुड़िया बेटी, मैं अब आपको कहाँ लेकर जाऊँ? ये गर्मी बढ़ रही है और हम गरीबों को ऐसे ही गुजारनी पड़ती है। मम्मा चिड़िया ने ऐसा बोला ही था, तभी वहाँ गर्मी से हाँफती हुई एक बूढ़ी पक्षी आती है।
पानी बेटी, थोड़ा पानी मिलेगा, मेरा गला सूख रहा है।
हाँ हाँ बूढ़ी माँ जी, मैं अभी नदी से पानी लाती हूँ और आपको पिलाती हूँ, आप यहाँ छाया में बैठें। फिर ranochidiya नदी से पानी लेकर उस बूढ़ी पक्षी को पिला देती है। बूढ़ी पक्षी को पानी गर्म लगता है।
अरे बेटी, ये पानी तो गर्म है, इससे मेरी प्यास नहीं बुझेगी। अगर ठंडा पानी मिल जाता तो बड़ी कृपा होगी।
जी बूढ़ी माँ जी, मेरे घर में मटके का ठंडा पानी है, मैं अभी लेकर आती हूँ, आप कहीं ना जाना। और गुड़िया बेटी, आप बूढ़ी पक्षी के पास ही रहें। ये कहकर रानो धूप में घर जाती है और मटके का ठंडा पानी लेकर जल्द ही आती है। वो तो पूरी पसीने में भीग चुकी थी, लेकिन फिर भी रानो खुशी खुशी उस बूढ़ी पक्षी को पानी पिलाती है।
जुग जुग जी बेटी, ऊपर वाला तुझे हमेशा खुश रखे। अब मैं चलती हूँ।
ऐसे आशीर्वाद देते हुए वो बूढ़ी पक्षी वहाँ से चली जाती है। मम्मा चिड़िया तो अनजान पक्षी की मदद करके बहुत खुश थी और माँ बेटी दोनों घर आती हैं, लेकिन अपनी झोपड़ी को गर्मी में टूटा हुआ देखकर रानो के पैरों तले जमीन खिसक गई थी। ये कैसे हुआ? हमारी झोपड़ी किसने तोड़ी? गुड़िया बेटी, ये सब कैसे हुआ?
गरीब भिखारन चिड़िया, तुम्हारी झोपड़ी रास्ते के बीच में थी, इसीलिए हमें तोड़नी पड़ी।
लेकिन मैं यहाँ लंबे समय से रहती आ रही हूँ, पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ।
हाँ तो जब गौर करेंगे तभी तो सुनवाई होगी। जंगल के नए अधिकारी पक्षी ने मुझे ये ऑर्डर दिया है, रास्ते में जितने भी गरीब झोपड़े हैं सबको हटा दो।
लेकिन थोड़ी तो दिया करते, हम इतनी धूप में बिना छत के कैसे रहेंगे? हमारे पास कुछ भी नहीं है, बस ये झोपड़ी ही थी जिसे भी आज आपने तोड़ दिया।
अब रोने से कुछ नहीं होगा, अपना ठिकाना कहीं और देखो। मैंने तो बस अपना काम किया है।
ऐसे kalukauwa रानो की कोई बात नहीं सुनता और अपनी जेसीबी लेकर वहाँ से चला जाता है। अब तो मम्मा बेटी बेसहारा हो चुकी थी, वो बिना किसी मंजिल के रास्ते में उड़ी जा रही थी। माँ, अब हम कहाँ जा रहे हैं, कब से उड़ रहे हैं, कुछ तो बताओ, हमारा ठिकाना कहाँ होगा? गुड़िया बेटी, हमें कोई ना कोई आसरा मिल ही जाएगा, आप चिंता ना करो, बस हौसला रखते हुए उड़ती रहो। ऐसे वो दोनों उड़ते उड़ते काफी दूर निकल आते हैं। उन्हें रहने को कोई ठिकाना नहीं मिलता। वो रात एक पेड़ के नीचे गुजारती है, मगर सुबह होते ही चारों तरफ तेज धूप थी। बेटी, मैं आसपास से थोड़ी घास फूस लाती हूँ और उससे यहीं पर एक रहने के लिए झोपड़ी बनाती हूँ, फिर हमें धूप में नहीं रहना पड़ेगा, कम से कम छाया तो बन ही जाएगी। मैं अभी जाती हूँ। ऐसे बोलकर ranochidiya घर बनाने के लिए घास फूस लेने चली जाती है। ranochidiya ने सुबह से कुछ भी नहीं खाया था, इस वजह से वो चक्कर खाकर जमीन पर गिर जाती है। जब उसे होश आता है तब वही बूढ़ी पक्षी उसके सामने खड़ी थी।
बेटी, तुम यहाँ क्या कर रही हो? ठीक तो हो ना?
अरे बूढ़ी माँ जी, आप तो वही हो जिसे मैंने कल पानी पिलाया था।
हाँ, मैं वही हूँ, लेकिन तुम यहाँ क्या कर रही हो?
बूढ़ी माँ जी, मैं अपना घर बनाने के लिए घास फूस इकट्ठा कर रही हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे भूखी होने के कारण चक्कर आ गए, आपने मेरी देखभाल की। फिर ranochidiya घर टूटने की पूरी बात बूढ़ी पक्षी को बता देती है। बूढ़ी पक्षी को तो उस पर बहुत दया आती है।
बेटी चिड़िया, तुम साफ और नेक दिल पक्षी हो, इसीलिए मैं जो बताने वाली हूँ ध्यान से सुनना। यहाँ से थोड़ी दूर तुम्हें एक बर्फ का घर दिखाई देगा, वो तुम्हारी एक इच्छा पूरी करेगा। अब जाओ, अपनी एक इच्छा मांग लो।
इतना बताते हुए बूढ़ी पक्षी वहाँ से चली जाती है और ranochidiya उसके बताए हुए रास्ते पर जाती है और घने पेड़ों के बीच उसे एक बर्फ का घर मिल जाता है। रानो तो बहुत खुश होती है। अरे, मुझे तो अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा, क्या ये सच में बर्फ का जादुई घर है?
हाँ चिड़िया, मैं सचमुच में एक बर्फ का घर हूँ। और मांगो, तुम क्या मांगना चाहती हो? मैं आपकी एक इच्छा भी पूरी कर सकता हूँ।
अब ranochidiya चिंता में पड़ जाती है कि बर्फ के घर से वो क्या मांगे। मैं रहने के लिए एक घर मांग लेती हूँ, लेकिन मेरी गुड़िया को गर्मी भी तो लगती है, तो क्या उसके लिए एक ऐसी मांग लूँ? दोनों में से क्या मांगूं, मुझे समझ नहीं आ रहा। जादुई बर्फ तो एक ही इच्छा पूरी करता है। चिड़िया ऐसे चिंता में थी, वो कुछ नहीं बोलती। जादुई घर चिड़िया के मन की बात सुन रहा था। वो बोल जाता है,
चिड़िया, तुम ये सोने के सिक्के ले जाओ और अपनी दोनों इच्छा पूरी कर लेना। अपने लिए घर भी ले लेना और अपनी बेटी के लिए एसी भी।
जादुई बर्फ घर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं अपनी बेटी को अच्छे से पाल पाऊंगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मम्मा चिड़िया बहुत खुश थी। वो भागती हुई अपनी बेटी गुड़िया के पास आती है और उसे जादुई घर के बारे में सब बताती है। माँ, अब हम गरीब नहीं रहेंगे, इन सोने के सिक्कों से हम अमीर बन जाएंगे। उस बर्फ घर का बहुत बहुत शुक्रिया। अब हमारा भी घर होगा, एसी, कूलर सब कुछ होगा। फिर मम्मा चिड़िया एक सुंदर सा घर खरीदती है और उसमें एसी लगवाती है। अब उन्हें गर्मी नहीं लगती और काफी सारे सोने के सिक्के बच भी गए थे। गुड़िया बेटी, मैं सोच रही हूँ इन बाकी सिक्कों से कोई काम शुरू करूँ। माँ, ये तो बहुत अच्छा रहेगा और पैसे भी कमते रहेंगे। फिर ranochidiya अपने घर के पास में ही एक मिठाई की दुकान खोल लेती है और खुशी खुशी अपना जीवन यापन करती है और भूखे पक्षियों को फ्री में मिठाई भी खिलाती। सब चिड़िया का आभार करते। तो प्यारे दोस्तों, हमारी इस कहानी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद। दूर किसी जंगल में एक kalukauwa रहता था। वो बहुत चालाक और कामचोर पक्षी था। उसी जंगल में एक रानो नाम की चिड़िया भी रहा करती। चिड़िया भोली और दयालु पक्षी थी, जिसका kalukauwa तो खूब फायदा उठाता।
चिड़िया बहन, आज मैं सुबह से भूखा हूँ, मेरी पत्नी ने कुछ भी नहीं बनाया।
कालू भैया, आज आप दाने की तलाश में नहीं गए होंगे, इसीलिए इसीलिए तो गोरी बहन कुछ नहीं बना पाई। आप एक नंबर के आलसी हो, खुद का दाना भी नहीं ढूंढ सकते।
अरे चिड़िया बहन, कैसी बातें करती हो, मैं गया था, मुझे एक तरबूज भी मिला, लेकिन मैंने लौटते समय एक बूढ़ी पक्षी को दे दिया। आप तो जानती हो मुझसे किसी की भूख बर्दाश्त नहीं होती।
ये तो आपने बहुत नेक काम किया। रुको, मैं आपके लिए चावल लाती हूँ। आज मैंने चावल बनाए हैं। फिर ranochidiya अपने घोंसले से एक कटोरा चावल kalukauwe को दे देती है। कालू तो एक ही बार में सब चट कर जाता है।
अरे वाह चिड़िया, क्या चावल बनाए हैं, बहुत स्वादिष्ट है, थोड़ा और मिलेगा?
हाँ हाँ कौवे भैया, आज मुझे किसान के खेत से ढेरों चावल मिले, आप पेट भर खाएं। ऐसे kalukauwa ढेर सारे चावल खाता और पेट भर अपने घोंसले में चला जाता है।
इस भोली चिड़िया को बुद्धू बनाना कितना आसान है, मजा आ गया चावल खाकर। कल भी चिड़िया के घर से ही भोजन खाऊंगा।
फिर निकम्मा आलसी कौवा खर्राटे भर के अपने घोंसले में सो जाता है। सुबह हो जाती है। चिड़िया भोजन की खोज को जा चुकी थी और kalukauwa तो मजे से सोया हुआ था। उसकी पत्नी उसे जगाती है।
कालू, सब पक्षी भोजन की तलाश को चले गए हैं और तुम अभी तक सोए हुए हो, मेरा पेट नहीं भरना क्या? चिड़िया, वो छोटी चिड़िया गई है ना दाने की खोज को, वही ला कर दे देगी। तुम चिंता मत करो, मैं खुद भी खाऊंगा और तुम्हारे लिए भी लेकर आऊंगा।
ऐसे वो दोनों आपस में बातें ही कर रहे थे कि तभी चिड़िया अपना फल लेकर आती है।
गोरी, तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा ना, जरा यहीं रुको, मैं अभी चिड़िया से फल लेकर आता हूँ।
ऐसे बोल के kalukauwa चिड़िया के घोंसले में जाता है और झूठ बोलने लगता है।
चिड़िया, मेरी बूढ़ी माँ आई है मुझसे मिलने बड़ी दूर से और उसे भूख लगी है, क्या ये फल आप मेरी माँ के लिए दे सकती हो? मेरे, मेरे घोंसले में कुछ भी नहीं है।
कोई बात नहीं कालू भैया, आप ये फल ले जाएं और अपनी माँ को खिला दें। मैं दोबारा भोजन की तलाश में चली जाती हूँ, आप जाएं।
आज तो आपने मुझे बचा ही लिया, वरना मेरी माँ क्या सोचती कि उसके बेटे के घर में फूटा दाना भी नहीं मिला।
फिर ranochidiya अपना फल कालू कौवे को दे देती है और खुद दोबारा से भोजन की तलाश में चली जाती है।
देख लिया गोरी, अब तो पता चल गया होगा, मुझे दाना खोजने की कोई जरूरत नहीं। मेरे सुंदर पति, क्या दिमाग लगाया है चिड़िया का दाना खाने का। कभी कभी मेरी बूढ़ी माँ के लिए भी दाना मांग लिया करना।
ऐसे वो दोनों खुशी खुशी चिड़िया का सेब खाते हैं और दोनों सैर सपाटे पर निकल जाते हैं। अब तो कालू कौवे का ये हर दिन का ड्रामा हो गया था। वो कोई ना कोई बहाना बनाकर चिड़िया का दाना ले ही आता। चिड़िया भी परेशान हो गई थी। ये कालू कौवा तो कभी भी अपना दाना नहीं खोजता, हर दिन मेरा भोजन मांगने आ जाता है। मैं इससे मना भी नहीं कर सकती क्योंकि मेरे संस्कारों में नहीं है किसी को भोजन के लिए मना करूं। परंतु मैं क्या करूं, हर दिन कौवे के लिए भोजन कहाँ से लाऊं? मैं थोड़ा दाना भी बड़ी मुश्किल से खोज पाती हूँ। ऐसे विचार कर चिड़िया कालू कौवे के पास जाती है और उससे बात करती है। इस सूखे के मौसम में हमारे जंगल में फल खत्म हो गए हैं और अब दूर के जंगलों से भोजन लाना पड़ता है, तो आप भी मेरे साथ चलें, हम दोनों साथ साथ भोजन लाएंगे, फिर तुम्हें मुझसे भी नहीं मांगना पड़ेगा।
चिड़िया, कितनी दूर उड़ना होगा, मुझसे तो उड़ा नहीं जाएगा। मैं पहले ही कमजोर और बीमार हूँ, इसलिए आप ही मेरे लिए थोड़ा सा दाना ले आना।
चिड़िया कालू कौवे के बीमार होने की बात से चुप हो जाती है, वो उससे मना नहीं कर पाती। ठीक है कालू कौवे, मैं ही जाती हूँ, आप आराम करें, क्या पता मुझे भोजन खोजते खोजते रात हो जाए।
पता नहीं सूखे के मौसम में चिड़िया क्या लेकर आएगी, कहीं शाम को भी कुछ नहीं मिला तो मैं भूखा ही ना मर जाऊं। नहीं नहीं, मुझे कोई पक्का जुगाड़ करना ही पड़ेगा। रुको रुको चिड़िया, मेरे पास एक आइडिया है जिससे हम दोनों को जल्दी भोजन मिल पाएगा। नदी के उस पार एक बूढ़ी चील रहती है, उस चील की अंगूर की खेती है, चलो वहीं से अंगूर लेकर आते हैं।
कालू भैया, वो चील खतरनाक तो नहीं होगा, क्या पता वो हमें मार ही डाले।
नहीं चिड़िया, वो चील बहुत अच्छी है, कुछ नहीं कहती। मैं उसके खेत से कई बार अंगूर खा चुका हूँ।
फिर वो दोनों उड़ान भरते हैं और चील के खेत की तरफ निकल जाते हैं और चील के खेत से दूर बैठ जाते हैं, जहां चील अपने खेत की रखवाली कर रही थी।
जाओ चिड़िया, चील बैठी है, उससे दो झुग्गे अंगूर मांग लाओ।
क्यों कालू भैया, आप क्यों नहीं चलोगे? चील तो बहुत अच्छी है, आप ही ने तो बोला था, फिर अब मना क्यों कर रहे हो?
ना ना चिड़िया, मैं नहीं जाऊंगा। पहले मैंने चील के खेत से कई बार अंगूर चुराए हैं, उसने मुझे देख लिया था। अगर मैं गया तो वो मुझे पकड़ लेगी और बहुत मारेगी, इसीलिए तुम ही चली जाओ।
ठीक है कौवे भैया, आप यहीं पर रुके, मैं जाती हूँ। फिर चिड़िया चील के बाग में पहुँच जाती है और बड़े प्यार से बोलने लगती है, चील दीदी, क्या आप मुझे एक गुच्छा अंगूरों का देंगी? मैंने बहुत दिनों से नहीं खाए, सूखा दाना खा खा कर बोर हो चुकी हूँ।
अरे छोटी चिड़िया, तुम कितनी भोली हो जो चीजें मांग कर खाती हो, और वो एक दुष्ट कौवा है जो मेरे खेत से चोरी करता है।
ऐसे बातें कर चील चिड़िया को एक अंगूर का गुच्छा दे देती है। चिड़िया तो तुरंत ही कौवे के पास जाती है। कौवे भैया, चील दीदी बहुत अच्छी हैं, उन्होंने मुझे पूरा झुग्गा दे दिया। चलो अब हमें भोजन मिल गया, अब हम अपने जंगल लौट चलते हैं।
नहीं चिड़िया, ये झुग्गा तो मेरे लिए काफी है, तुम एक बार और जाओ और चील से तुम अपने लिए अंगूर मांग कर लाओ।
नहीं कालू कौवे, मैं दोबारा से मांगने नहीं जाऊंगी, और वैसे भी मेरा पेट तो थोड़े ही अंगूरों से भर जाएगा, आप थोड़े ज्यादा खा लेना। लेकिन अब लौट चले, हमें कितनी देर हो गई है। चिड़िया के इतना बोलते ही कालू कौवा तो झट से सारे अंगूर गटक जाता है। ये सब चील का पति देख रहा था। वो जल्दी से लाठी लेकर कौवे को पकड़ लेता है।
कौवे, बड़े दिन बाद हाथ आए हो, आज तुझे सीधा नहीं किया तो मेरा नाम भी चुलबुल चील नहीं। देखना आज तेरी अकल ठिकाने लगा के रहूंगा।
फिर चील का पति कालू कौवे को पेड़ से बांध लेता है और उसकी खूब पिटाई लगाता है, क्योंकि उसने चील के खेत से बहुत चोरियां की थी। चिड़िया पास में ही खड़ी थी। वो कालू कौवे को ज्यादा देर पिटता नहीं देख पाती। वो चील से मिन्नतें करती है, चील भाई जी, आप कालू कौवे को छोड़ दें, अब ये बहुत मार खा चुका, आप कृपया इसे छोड़ दें।
नहीं भोली चिड़िया, तुम नहीं जानते इसे, ये एक नंबर का चालबाज कौवा है। मेरे खेत से चोरी तो करता ही करता, नुकसान भी बड़ा करके भागता था। आज हाथ आया है निकम्मा।
चील भाई जी, चील दीदी, कृपया इस बार माफ कर दें, अब ये कभी भी चोरी नहीं करेगा। प्लीज इन्हें छोड़ दें, ये मेरे साथ आए हैं, इनकी पत्नी गोरी इनका इंतजार कर रही है, आप कृपया दिया करें। चिड़िया इस तरह से खूब मिन्नतें करती है और कालू कौवे को छुड़ा ही ले जाती है। उसे चिड़िया का भोजन खाने की अच्छी सजा मिलती है। वो अपने किए पर बहुत पछताता है और उस दिन के बाद चिड़िया का दाना खाना छोड़ देता है। ranochidiya और गोरी कौवी इंसानी बस्ती के एक मुंडेर पर बैठी थी। किसान का बच्चा चॉकलेट खा रहा था। गोरी कौवी तो उसे कब से घूर रही थी।
चिड़िया, ये इंसान का बच्चा क्या खा रहा है? देखो सारा मुंह कैसे सना हुआ है।
ranochidiya पढ़ी लिखी चिड़िया थी, वो चॉकलेट को पढ़ लेती है। गोरी, ये बच्चा चॉकलेट खा रहा है, ये बहुत मुलायम होती है और मीठी भी।
रानो, मुझे भी चॉकलेट खानी है, आप देखते रहना, कोई आ ना जाए, तब तक मैं बच्चे से चॉकलेट छीन कर लाती हूँ।
गोरी बहन, बच्चे से चीजें छीनना गलत बात है, रानो ने इतना बोला ही था। गोरी कौवी बिना सुने ही बच्चे की तरफ उड़ जाती है और उड़ते हुए झट से चॉकलेट छीन लेती है। बच्चा रोना शुरू करता है। किसान की पत्नी लाठी लेकर बाहर आती है। गोरी बहन भागे, आप तो मरवा ही देंगी, किसान की पत्नी के हाथ में लाठी है।
वो दोनों झट से भाग जाती हैं। गोरी कौवी तो एक ही सेकंड में सारी चॉकलेट खा जाती है।
वाह वाह वाह, कितनी स्वाद थी ये चॉकलेट, काश मैं रोज रोज खा पाती।
आपकी ये आदत बिल्कुल अच्छी नहीं है, अब से मेरे साथ कभी ना आया करो।
चिड़िया गुस्सा छोड़ें, अब चलें, हमें घर बनाने के लिए तिनके भी ढूँढने हैं।
ऐसे वो दोनों आगे बढ़ जाती हैं और गर्मी में कुछ तिनके इकट्ठा करके पेड़ की डाल पर आराम करती हैं।
चिड़िया, काश ये घर बनाने का काम होता ही नहीं तो कितना अच्छा होता।
गोरी, जीवन जीने के लिए काम तो करना ही पड़ता है, क्योंकि कामों के बिना हमारा जीवन अधूरा है। हम खाली बैठे क्या करेंगे?
हाँ चिड़िया, बस ये घर बनाने का काम ही ना होता, मुझे नफरत है इससे, और सब तो मैं अच्छे से कर लेती हूँ।
वो दोनों ऐसे बातें कर रही थी, तभी वहाँ से एक परी का गुजरना होता है। वो उन दोनों की इस तरह की बातें सुनकर रुक जाती है। लगता है किसी गंभीर समस्या को लेकर आप दोनों बहुत चिंतित हैं।
हाँ परी, देखो ना, हमें कितनी मेहनत करके घर बनाना पड़ता है, सारी सारी दोपहर सर से गुजर जाती है।
हम्म, समस्या तो गंभीर है। लो, मैं आप दोनों को एक एक जादुई बीज देती हूँ। इसे तुम जहाँ भी दबाओगी वहाँ आपका नया घर बन जाएगा। परी जी, किसका घर बनेगा, मिट्टी का या तिनकों का? चिड़िया, ये जादुई बीज है, जो आप बोलकर दाबोगी ये उसी का घर बनेगा। अब मैं चलती हूँ, मुझे देर हो रही है। परी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम भी चलते हैं। ऐसे वो दोनों अपने रास्ते पर और परी अपने रास्ते पर मुड़ जाती है। वो दोनों अपने अपने घर आ जाती हैं। मम्मा, आज आप घर बनाने के लिए तिनके नहीं लाई? बच्चों, मेरे साथ जमीन पर चलो, मैं आपको सब दिखाती हूँ। फिर मम्मा चिड़िया वो बीज मिट्टी में दबा देती है और सोचती है, हम्म, गर्मियों के लिए मिट्टी का घर ही ठीक रहेगा, क्योंकि मिट्टी का घर ठंडा होता है। हे जादुई बीज, मेरे लिए एक मिट्टी का घर बना दो। चिड़िया के इतना बोलते ही वहाँ पर प्यारा सा मिट्टी का घर बन जाता है। चिड़िया अपने बच्चों के साथ मिट्टी के घर में चली जाती है और खुशी खुशी रहना शुरू करती है।
कालू, ये जादुई बीज है, मैं जो भी बोलूँगी उसी का घर बन जाएगा। बकवास बंद करो, ये तुम्हारे तिनके ना लाने के बहाने हैं। मैं थोड़ी देर सो रहा हूँ, फिर और तिनके लेने जाऊँगा, मुझे परेशान न करना।
ऐसे बोलकर kalukauwa सो जाता है। गोरी तो कंफ्यूज हो रही थी, आखिर किसका घर बनवाए। तभी उसका ध्यान बच्चे की चॉकलेट पर जाता है। वो सोचती है,
हाँ, मैं चॉकलेट का घर बनवा लेती हूँ, फिर जब भी मन करेगा खूब चॉकलेट खा सकती हूँ। हे जादुई बीज, मेरे लिए एक चॉकलेट का घर बना दो, वो भी बहुत बड़ा।
गोरी के इतना बोलते ही वहाँ पर चॉकलेट का विशाल घर बन जाता है। वो तो खुशी के मारे पागल हुए जा रही थी। वो कभी चॉकलेट खाती तो शोर मचाती। उसका ये शोर शराबा सुनकर कालू कौवे की नींद भी खुल जाती है। वो जाग जाता है।
ये मेरा चॉकलेट का घर बन गया, अब जी भर के चॉकलेट खाऊँगी। गोरी, ये कैसे हुआ? मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा। तुम देखते रहो सपना, मैं तो चली चॉकलेट खाने।
फिर गोरी कौवी चॉकलेट खाना शुरू करती है। kalukauwa तो अभी भी हैरानी में था। तभी उनके पास चिड़िया आती है। वो तो चॉकलेट का घर देखकर चौंक जाती है। गोरी बहन, ये आपने क्या किया? चॉकलेट का घर ही मांग लिया। अब तो तुम्हें पक्का खुद से घर बनाना होगा, क्योंकि चॉकलेट तो खत्म हो जाएगी।
वो क्यों चिड़िया, ये घर कितना बड़ा है, मुझसे थोड़े ना अकेले पे खत्म होगा।
ठीक कहा गोरी, आपसे तो खत्म नहीं होगा, लेकिन जंगल के और पक्षियों को कैसे रोक पाओगी, क्योंकि खाने वाली चीज तो खाई ही जाती है।
मैं अपने घर का पहरा दूंगी, कोई हाथ तो लगा के दिखाई मेरे घर से, उसका मुंह तोड़ दूंगी।
अब जो तुम्हें ठीक लगे वो कर लेना, मगर सिर्फ आज के लिए मेरे बच्चों के लिए जरा सी चॉकलेट दे दें तो आपकी बड़ी कृपा होगी।
नहीं, रूल सबके लिए एक है, किसी को नहीं दूंगी। अब तुम जा सकती हो।
चिड़िया तो चुपचाप वहाँ से चली जाती है। बात पूरे जंगल में फैल जाती है। अब गोरी कालू लाठी लेकर अपने घर की रखवाली करते। वो तो कुछ ही दिनों में बहुत थक जाते हैं और कई रात तो बिना सोए गुजारते हैं।
दोस्तों, ये कौवे ना जाने कब सोएंगे और हमें चॉकलेट खाने को मिले।
इन्हें कई दिन हो गए हैं रखवाली करते करते, ये सोए भी नहीं हैं। जहाँ तक मेरा मानना है ये किसी भी वक्त सोते ही होंगे। आप कहीं न जाना, यहीं पर खड़े रहो।
ऐसे तमाम पक्षी गोरी कालू के सोने का इंतजार करते। अब कौवे को नींद भी आने लगी थी।
गोरी, अब मुझसे और नहीं होगा, मैं चला सोने। हाँ कालू, अब तो मुझसे भी नहीं जागा जाता, लेकिन मेरे चॉकलेट के घर का क्या होगा? गोरी, एक काम करते हैं, एक एक नींद ले लेते हैं, फिर जाग जाएंगे।
ऐसे सलाह करके वो दोनों सो जाते हैं। वहाँ छुपे सब पक्षी उनके घर पर टूट पड़ते हैं और जी भर के चॉकलेट खाते हैं। अपने अपने घरों को भी ले जाते हैं। लगातार दो दिन बाद कौवों की नींद खुलती है, लेकिन तब तक उनका घर पूरा खत्म हो चुका था।
हाय मैं मर गई, हमारा चॉकलेट का घर कहाँ गया? लगता है हमारा घर खत्म हो गया। देख लो अपनी बेवकूफी का नतीजा देख लो। अगर मिट्टी या लकड़ी का घर मांगती तो हम भी गर्मी में ऐसे बाहर ना होते। कालू, मुझसे गलती हो गई, अब क्या करें? करना क्या है, चलो अब तिनके इकट्ठा करते हैं और गर्मी से बचने के लिए तिनकों का घर बनाते हैं।
ऐसे वो दोनों गर्मी में फिर से तिनके जमा करते हैं। चिड़िया तो सुकून से अपने मिट्टी के घर में गर्मियाँ गुजारती है और कौवे तो सारी दोपहरी भर तिनके जमा करते हैं और अपना घर बनाते हैं। आपका धन्यवाद।